हेलो फ्रेंड्स, तो आज वाली क्लास में हम देखने वाले हैं कि कैसे हम हमारे Container के अंदर Decoration को ऐड कर सकते हैं। प्रीवियस क्लास में हमने जब स्टार्ट किया था विजिट्स वाला कॉन्सेप्ट, तो हमने सबसे पहला जो विजिट समझा था वो Container ही था। बट Container को कहाँ यूज़ करना है ये हमने देख लिया है, कैसे यूज़ करना है। एक इनविजिबल आपका विजिट होता है जो आपके मल्टीपल कंपोनेंट्स को अलाइन करने के लिए काम में आता है कि आप उसमें उन सारे विजिट्स को प्लेस कर सकते हो, मल्टीपल विजिट्स को प्लेस कर सकते हो। हालांकि Container के अंदर आपको एक ही चाइल्ड का ऑप्शन मिलता है, लेकिन उस चाइल्ड के अंदर आप एक ऐसा विजिट ले सकते हो जो मल्टीपल फर्दर चाइल्ड्स को होल्ड करता हो। ठीक है, तो एक तरह से देखा जाए तो जो हमारा Container है हमने उसमें कोई भी तरह का Decoration नहीं दिया, सिर्फ कलर दिया एंड जो विड्थ और हाइट देनी होती वो दिया। तो आज हम बेसिकली सीखने वाले हैं कि कैसे हम हमारे Container को और डेकोरेट कर सकते हैं। यानी कि जब भी, भी आपको कोई कंटेंट दिखाना है तो आप उसके इसमें अगर Container को ले रहे हैं तो उसका जो बैकग्राउंड है वो और कैसे आप यूआई वाइज इंप्रूव कर सकते हैं, तो वो सारी चीज़ हमको देखने को मिलेगी Decoration के अंदर। तो वो Decoration कहाँ मिलता है आपको? Container के अंदर, और वहां पे आपको एक बॉक्स Decoration प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो इस चीज़ को प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करने के लिए चलते हैं सीधा एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर। देखो मैं यहाँ पे एंड्रॉइड स्टूडियो ओपन कर रहा हूँ, सेम चीज़ आप वीएस कोड में भी सारा सेम तरीके से काम कर सकते हैं, क्योंकि अंदर का जो प्रोसेस है वो बिल्कुल सेम है। It's just the difference of the ID जिससे आप फैमिलियर हो। ठीक है, तो यहाँ मैंने अपना जो एंड्रॉइड स्टूडियो है उसके अंदर एक डिफॉल्ट प्रोजेक्ट ओपन कर लिया है, जिसमें जो रिडंडेंट कोड होता है जिसकी रिक्वायरमेंट मेरे को नहीं है काउंटर वाले ऐप की, वो सारा कोड मैंने हटा दिया है। सिंपल सा मेरे को यहाँ पे एक container widget है, और क्योंकि मैंने यहाँ पे विड्थ और हाइट फिक्स नहीं करी है तो ये ऑटोमेटिकली जो बॉडी की विड्थ और हाइट होती है वो कंज्यूम कर रहा है। और आप यहाँ देख सकते हो एक लाइट ब्लू कलर का पूरा का पूरा Container यहाँ आ चुका है। ठीक है, अब इसी के अंदर मैं एक और Container लेता हूँ। यहाँ पे चाइल्ड का ऑप्शन होता है और यहाँ पे मैं Container ले लेता हूँ। अब इसकी जो विड्थ है, विड्थ दे देते हैं हंड्रेड और हाइट दे देते हैं हंड्रेड। ठीक है, और एक बार कलर करके मैं इसको दिखा देता हूँ कि क्या व्यू आ रहा है इसका। ठीक है, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारा Container आ चुका है, और अभी हमारा प्रीवियस जो Container भी है वो अब किस साइज़ का हो गया, जितनी साइज़ का उसका चाइल्ड होता है। तो अब चाइल्ड को जब विड्थ और हाइट मिल गई तो इसके पेरेंट ने ऑटोमेटिकली अपने चाइल्ड की जो विड्थ और हाइट है उसको कंज्यूम कर लिया, क्योंकि यहाँ पे हमने कोई फिक्स्ड विड्थ और हाइट नहीं दे रखी है। ठीक है, तो मैं इसको दे देता हूँ यहाँ पे। आगे हम मीडिया क्वेरी को भी यूज़ करेंगे, हम पूरी स्क्रीन को कैसे यूज़ करना है, उसमें कैसे परसेंटेज के हिसाब से हमको यूआई को बिल्ड करना है, रिस्पॉन्सिव यूआई कैसे बनानी है, यूनिवर्सल यूआई कैसे बनानी है, वो सब हम देखने वाले हैं आगे आने वाले वीडियोस के अंदर। तो अभी मैं आपको सिर्फ यहाँ पे विड्थ और हाइट देना बताता हूँ कि जिसमें आपको फुल स्पेस लेनी है, अगर जैसे इसकी पूरी विड्थ लेनी है, पूरी हाइट लेनी है, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, एक डबल क्लास मिलती है आपको, double dot infinity, and height में भी हम क्या करेंगे, सेम चीज़ डबल डॉट इन्फिनिटी। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने क्या किया, Container को विड्थ पूरी दे दी और हाइट पूरी दे दी, तो ऑटोमेटिक जो उसका चाइल्ड है उसको विड्थ और हाइट जो है वो ओवरलैप कर गई है। तो आप यहाँ क्या कर सकते हो, सिंपल साइज Container को रैप कर सकते हो एक विजिट के साथ में, जिसको हम बुलाते हैं सेंटर विजिट।
तो यहीं पे मिल जाएगा रैप विद अ सेंटर। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हमारा बेसिक डिज़ाइन है Container की, और ये एक ऊपर Container मैंने और ले लिया इसके अंदर एज अ चाइल्ड, और इसकी विड्थ और हाइट मैंने फिक्स कर दी है हंड्रेड बाय हंड्रेड। इसको मैं थोड़ा सा और बढ़ा देता हूँ, वन फिफ्टी बाय वन फिफ्टी कर देता हूँ, ठीक है। अब हम इस जो आपको Container स्क्रीन के सामने दिख रहा है, अब इस Container को हम क्या करने वाले हैं, डेकोरेट करने वाले हैं with the help of decoration, ठीक है। और Decoration में हमको जरूरत पड़ेगी बॉक्स Decoration क्लास की। तो आ जाते हैं हम इस Container के अंदर। आप कोई भी Container के अंदर ये जो Decoration है वो लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको Container के अंदर आने के बाद में यहाँ पे आपको Decoration नाम से एक एट्रीब्यूट मिलेगा। इसके अंदर आप क्या कर सकते हो, अपना बॉक्स Decoration क्लास का ऑब्जेक्ट जो है वो पास कर सकते हो। तो यहाँ हमने बॉक्स Decoration क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया। और अब जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अगर आप Decoration क्लास को यूज़ करते हैं, बॉक्स Decoration क्लास को यूज़ करते हैं, तो Container प्रीफर करता है कि आप कलर को डायरेक्टली यहाँ से ना दे, आप कहाँ से दे, Decoration के अंदर से दे। सपोज दैट अगर मैं ऐसे करके चलता हूँ और मैं कंट्रोल एस करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको एक एरर शो होगा। आप राइट हैंड साइड स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, जो कि आपको मिल रहा है colour is equal to equal to null and decoration is equal to equal to null, can not provide both colour and decoration to provide both, use decoration. अगर आपको Decoration यूज करना ही है तो उसके अंदर फिर कलर को यूज करो, अलग से कलर आप प्रोवाइड मत करो अगर आप Decoration को यूज कर रहे हो। अगर आप Container का Decoration पार्ट यूज नहीं कर रहे हो, आपको सिर्फ कलर चाहिए, तब आप कलर प्रोवाइड कर सकते हो। लेकिन अगर आपको Decoration भी अप्लाई करवाना है और कलर भी अप्लाई करना है तो Decoration के अंदर ही, जैसे कि यहाँ पे आता हूँ मैं, यहीं पे आपको मेरे को क्या मिल जाएगा, कलर का ऑप्शन मिल जाएगा और मैं सेम चीज़ यहाँ पे प्रोवाइड कर सकता हूँ, कोई डिफरेंस नहीं आएगा। बस ये प्रॉपर्टी का आपको ध्यान रखना है, तो यहाँ से इसको हटाना पड़ेगा। अब मैं कंट्रोल एस करता हूँ तो आपको चेंज दिख जाएगा और वापस ये बैक टू नॉर्मल हो चुका है, ठीक है। तो ये मैंने अब क्या किया, जो मेरे Container में बाय डिफॉल्ट कलर था वो हटा के मैंने Decoration के थ्रू अब कलर को पास किया है, ठीक है। अब कलर के लिए नहीं आए हम बॉक्स Decoration के अंदर, कलर तो हम बाय डिफॉल्ट हमको मिल ही रहा था। हम यहाँ पे किस लिए आए हैं, यहाँ पे हमको मिलेगा बॉर्डर रेडियस। तो बॉर्डर रेडियस का क्या मतलब होता है, जो आपकी एजेस दिख रही है Container की, वो एजेस पॉइंटेड है, ठीक है। तो इस तरीके से पॉइंटेड है। मैं चाहता हूँ कि वो एजेस राउंड हो। तो कई बार आपको डिज़ाइन में इसकी डिमांड भी होती है, रिक्वायर्ड भी रहता है कि आप जो डिज़ाइन बना रहे हो उसको और यूआई वाइज इंप्रूव करने के लिए हमको चाहिए होता है कि भाई उनके एजेस जो है वो राउंड हो जाए, ठीक है। And it can be in, and ये चारों साइड से राउंड करने की भी रिक्वायरमेंट हो सकती है। कई जगह पे आपको ऐसा भी होगा कि ऊपर की तरफ आपको पॉइंटेड चाहिए लेकिन नीचे की तरफ आपको राउंडेड चाहिए, तो वो सारे चीज़ आपको मिलेगा बॉर्डर रेडियस के अंदर। तो आपको यहाँ पे आ जाना है, बॉर्डर रेडियस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना है, बॉर्डर रेडियस डॉट। अब यहाँ पे देखो आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, ओनली एंड ऑल, ठीक है। आप डायरेक्टली सर्कुलर भी दे सकते हो। सर्कुलर एकदम एक शॉर्टकट है जिसमें आपको क्या करना होगा, सिंपल सा रेडियस पास करना है, ठीक है। बॉर्डर रेडियस डॉट सर्कुलर और 11 कर दिया, और जैसे ही मैं कंट्रोल एस करूंगा तो आप यहाँ एजेस को पाओगे कि वो राउंड हो चुकी है।
ठीक है, आई होप आपको विजिबल हो रही होगी। तो मैं थोड़ा सा ना इसको और बढ़ा के डिफरेंस दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं जैसे जैसे आप ये रेडियस जो है वो बढ़ाते जाएंगे, ये एजेस और राउंड होती जाएगी, ठीक है। और जितनी हमारी यहाँ पे विड्थ है, ये चीज़ भी समझ लेना, जितनी हमारी विड्थ है अगर उसका मैंने हाफ यहाँ पे रेडियस दे दिया तो ये एकदम सर्कल बन जाएगा, दिख रहा है। तो इस तरीके से भी आप सर्कल बना सकते हो, लेकिन ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि आप इस तरीके से बनाओ। आगे एक बॉक्स शेप होता है जिसकी हेल्प से भी हम इसका शेप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो हमको मैनुअली इसको इतने के लिए ही यूज़ में लेना पड़ेगा, ठीक है। तो हम ये एजेस को इतना ही राउंड कर रहे होंगे, ठीक है। अब बात करते हैं कि ओनली का क्या मतलब होता है। ओनली का मतलब होता है, नाम से समझ में आ रहा है, केवल। तो केवल का मतलब ये है कि आपको किस पर्टिकुलर जगह से एज को राउंड करना है। अब यहाँ पे जब हम बॉर्डर की बात कर रहे हैं तो मेरे पास में कौन-कौन से ऑप्शन मिलता है, top left, top right, bottom left and bottom right, ठीक है। तो अभी मेरे को क्या चाहिए, मेरे को ये चीज़ चाहिए कि टॉप लेफ्ट से राउंड हो और बॉटम राइट से राउंड हो, बाकी दोनों एजेस से राउंड ना हो। अगर आपकी डिज़ाइन डिमांड करती है या रिक्वायर्ड है आप, आपको अगर ऐसी डिज़ाइन, तो आप ये भी कर सकते हैं। आपको ओनली में सिर्फ क्या करना है, मैं थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ, यहाँ पे हम कर देते हैं टॉप लेफ्ट में चाहिए मेरे को। एंड अब देखो यहाँ पे आप डायरेक्टली डबल में वैल्यू नहीं प्रोवाइड कर सकते जब आप ओनली या ऑल को यूज कर रहे हो। अभी मैंने इसलिए बताया एक शॉर्टकट होता है हमारा सर्कुलर वाला, सर्कुलर में सीधा आप डबल में वैल्यू प्रोवाइड कर सकते हो, तो वो वैल्यूज ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगी as a radius on the all corners, ठीक है। लेकिन जब हम मैनुअली या तो ऑल यूज कर रहे हैं या हम ओनली यूज कर रहे हैं तो वहां पे हमको एक रेडियस क्लास का ऑब्जेक्ट पास करना पड़ेगा। तो यहाँ पे भी यही चीज़ है, यहाँ पे आपको जाना है, रेडियस लिखना है, रेडियस डॉट, यहाँ पे आ जाएगा आपके पास में दोनों ऑप्शन। इलेप्टिकल देना है तो आप इलेप्टिकल भी दे सकते हो कि भाई जो राउंड हो रहा है वो एक सर्कुलर शेप में देना है कि आपको जो इलेप्टिकल में क्या होगा, एक्स की वैल्यू अलग होगी और वाई की अलग होगी। तो आप ये जो राउंड हो रहा है ना, इस राउंड को भी चेंज करवा सकते हो, ठीक है। एक तो आपका सर्कुलर वे में क्या होगा, यूनिफॉर्म्ड रहेगा वो सर्कल, ठीक है, मतलब एज की तरफ से। लेकिन जब हम इलेप्टिकल देंगे तो हम एक्स और वाई में चेंजेस करवा सकते हैं, भाई एक्स से इतना राउंड करवाना है लेकिन वाई से ज्यादा राउंड करवाना है, तो वो आपका एक सर्कुलर वे में ना आके इलेप्टिकल शेप क्रिएट हो सकता है वहां पे एजेस के ऊपर। तो आपको वो डिसाइड करना है कि आपको क्या चाहिए। अगर मोस्टली केसेस में हम ज़्यादातर जो यूज़ करेंगे वो सर्कुलर ही होगा क्योंकि हम यूनिफॉर्म डिज़ाइन चाहेंगे, लेकिन अगर कभी आपको ऐसा रिक्वायर्ड रहे तो आप इलेप्टिकल को भी यूज़ कर सकते हैं और वहाँ पे आपको एक्स और वाई की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज देनी पड़ेगी। ऑब्वियसली आप सेम वैल्यूज दोगे एक्स और वाई की। आई होप आपको इलिप्स और सर्कल के बीच में डिफरेंस पता होगा। इलिप्स क्या होता है, इलिप्टिकल शेप का मतलब क्या होता है, जैसे कि आपका एग शेप है, ठीक है, या जैसे कि हमारी जो पृथ्वी है, अर्थ है, जब वो सन के अराउंड रिवॉल्व करती है तो अगर आप उसका डायरेक्शन देखेंगे तो वो एकदम सर्कुलर नहीं होता है, वो इलिप्टिकल शेप में होता है, ठीक है। जिसमें क्या हो गया कि भाई जो राउंड भी है, मतलब घूम तो उसके सर्कल में ही रहा है, अगर देखें तो रिवॉल्व तो होगा तो उसके चारों तरफ होगा, तो चारों तरफ मतलब एक सर्कल हो गया, नहीं, सर्कल में आपका एक्स डायरेक्शन और वाई डायरेक्शन सेम होता है तो वो आपका यूनिफॉर्म अगर है डायरेक्शन तो उस केस में क्या होता है, आपका सर्कल क्रिएट होता है। लेकिन अगर मैं एक्स में ज़्यादा जा रहा हूँ और वाई में कम जा रहा हूँ, जो वाई की डिस्टेंस है वो कम ट्रेवल कर रहा हूँ लेकिन एक्स की डिस्टेंस ज़्यादा ट्रेवल कर रहा हूँ, तो वो आपका इलिप्टिकल शेप क्रिएट करता है। तो वही चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी, इसलिए एक्स और वाई का ऑप्शन है। अगर आप एक्स और वाई में सेम ऑप्शन दे रहे हैं तो फिर आप एक तरह से सर्कल ही क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा होता भी है कि जो इलिप्स होता है ना, उसके अंदर जो x, if x is greater than y तो आपका हॉरिजॉन्टल इलिप्स क्रिएट होता है, और जब आपका y is greater than x तो आपका वर्टिकल इलिप्स क्रिएट होता है, और जब x is equals to y, मतलब x की वैल्यू जितनी है उतनी y की वैल्यू है, तो उस केस में आपका सर्कुलर इलिप्स क्रिएट होता है, मतलब एक सर्कुलर शेप क्रिएट कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं सर्कुलर। आई होप आपको समझ में आ गया होगा सर्कुलर एंड इलिप्टिकल शेप के अंदर। ये कहीं और जगह जब भी आप रेडियस को यूज़ करोगे कहीं पे भी, तो वहाँ पे भी ये सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे, ठीक है। अब हमको यहाँ पे रेडियस प्रोवाइड करनी है, तो मैं यहाँ पे रेडियस दे देता हूँ। तो ये तो हो गया मेरा टॉप लेफ्ट, एंड ऐसे में हो क्या करना है, bottom right radius dot circular 21। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो एज है वो राउंड हुई है और ये एज राउंड हुई है, बाकी ये दोनों पॉइंटेड है, ठीक है। तो ऐसी डिज़ाइन अगर आपकी रिक्वायर्ड है तो आप ऐसी डिज़ाइन भी बना सकते हो यूजिंग ओनली। और फिर हमारे पास में ऑप्शन आता है ऑल, इसमें फिर से हमको क्या करना पड़ेगा, रेडियस सर्कुलर और 21। तो आप देख सकते हैं वही सेम चीज़ जो हमने स्टार्टिंग में सर्कुलर से करी थी वही सेम चीज़ हो गई। तो इसमें प्रीफर्ड रहता है कि अगर आपको ऑल ही करना है तो यहाँ पे ऑल में इस तरीके से इतना लेंथी लिखने की बजाय आप क्या कर सकते हो, यहीं पे आपको सर्कुलर का ऑप्शन मिलता है, यहीं आप प्रोवाइड कर सकते हो, तो ये सेम रहेगा, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा बॉर्डर रेडियस। जब भी हमको एजेस को राउंड करना होगा हमारे Container का, तो वो हम Decoration के थ्रू उसमें एक बॉर्डर रेडियस मिलता है उसकी हेल्प से ही करवा सकते हैं। अब मेरे को बॉर्डर्स चाहिए, तो यहाँ पे हमको मिलता है बॉर्डर। तो यहाँ पे आपको जरूरत पड़ेगी बॉर्डर क्लास की, तो बॉर्डर डॉट यहाँ पे एक फंक्शन मिलेगा ऑल। अब इसके अंदर आपको बॉर्डर देने के सारे ऑप्शन जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे, जैसे कि मेनली चीज बॉर्डर देने के लिए आपको क्या क्या चाहिएगा, विड्थ और कलर। तो विड्थ यहाँ पे मैं दे देता हूँ विड्थ टू एंड कलर दे देते हैं अपन यहाँ पे कलर्स डॉट वाइट कर देते हैं। हम कोई ब्रैकेट एडिशनल लगा दिया है, अभी वापस करते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि बॉर्डर आ चुकी है, वाइट शायद इतनी विजिबल नहीं है, तो मैं यहाँ पे ग्रे कलर कर लेता हूँ या ब्लैक कर देता है। तो अभी आपको यहाँ पे बॉर्डर दिख रही होगी, और मैं अगर इसको थोड़ी सी विड्थ बढ़ाता हूँ तो you can see the difference, ठीक है। इस तरीके से आप बॉर्डर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। कलर देना चाहें जो दे सकते हैं, विड्थ जितनी देना चाहे उतनी दे सकते हैं, पर बेटर रहेगा, कम जितनी विड्थ होगी उतना ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब बात करते हैं, ये तो हो गया हमारा बॉर्डर। बॉर्डर के बाद में हमारे पास में ऑप्शन मिलेगा शेडो का।
यहाँ पे एरे चाहिए तो सबसे पहले हम इस तरीके से प्रोवाइड करेंगे और यहाँ पे हमको बॉक्स शेडो, और शेडो के अंदर हमको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो आपको देखना होगा कि इसमें क्या-क्या ऑप्शंस मिल जाते हैं शेडो के अंदर। तो आपको एक बॉक्स शेडो क्लास के अंदर कंट्रोल के साथ आप उस पर टैप, मतलब कंट्रोल दबा के रखना है और अपने कर्सर को वहाँ ले जाना है, तो वो क्लिकेबल बन जाएगा। तो ये जो क्लास है, जो प्री डिफाइंड क्लास है जिसको हम यूज़ कर रहे हैं, उसका पूरा डिटेल कंस्ट्रक्टर मिल जाएगा भाई क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर्ड है, उसमें कौन-कौन से ऑप्शनल है और क्या-क्या चीज़ें आप प्रोवाइड कर सकते हो, ठीक है। तो मेनली आपको blur radius, spread radius and यहाँ पे आपको मिलता है कलर। तो ये मेनली काम आने वाले, तो आ जाते हैं इधर और सबसे पहले तो ले लेते हैं अपन ब्लर रेडियस 11, कंट्रोल एस करता हूँ मैं यहाँ पे। तो आप यहाँ पे शेडो देख सकते हैं कि ऑटोमेटिकली एक शेडो आ चुकी है। और आप बोलेंगे कलर तो दिया ही नहीं, अभी अपन वहाँ गए थे तो डिफॉल्ट जो आपके शेडो का कलर होता है वो कलर आ चुका है यहाँ पे। अगर आपको कलर चेंज करना है तो वो आप चेंज कर सकते हैं, बट उससे पहले मैं यहाँ पे स्प्रेड रेडियस जो है वो बढ़ा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा स्प्रेड कर देगा और अपन इसको थोड़ा सा कम करते हैं, ठीक है, ठीक है। और अब हम क्या करते हैं, जो हमारा कलर वाला पोजीशन है, कलर, कलर्स डॉट, अपन यहाँ पे ग्रे को पास कर देते हैं। तो आप अभी देख सकते हैं शेडो देखने को मिल रहा है आपको यहाँ पे, और ये ज़्यादा तब भी अच्छा लगेगा जो आपका मेन जो शेड हमने यहाँ दिया है कलर्स, इसको मैं हटा देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं एग्जैक्टली वाइट के ऊपर कैसा लगेगा, ठीक है। और ये जो ब्लर रेडियस है ना, इसको और बढ़ा सकते हो आप। स्प्रेड को हटाते हैं हम, स्प्रेड नहीं करना चाहते। हाँ, अभी आप देख सकते हैं कि शेडो काफ़ी बेटर लग रही है, बट इतनी ज़्यादा शेडो देने की भी जरूरत नहीं है। सिर्फ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि देखो शेडो कितना आप ज़्यादा शेडो प्रोवाइड कर सकते हो using blur radius and spread radius. Spread radius actual में आपका जो रेडियस है ना उसको बढ़ा देगा। तो यहाँ पे जो आपका स्प्रेड रेडियस भी था इसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखो इसको स्प्रेड कर रहा है, ठीक है, डार्क कर रहा है। और तो इस तरीके से आप शेडो को यूज़ कर सकते हो अपने Container के ऊपर, ठीक है। अब बात करते हैं, ये तो हो गया हमारा बॉक्स शेडो, और बॉक्स शेडो से बाहर आ जाते हैं। उसके बाद में हमको यहाँ ऑप्शन मिलता है शेप का, तो आप शेप भी प्रोवाइड कर सकते हैं, बॉक्स शेप डॉट, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा सर्कल और रेक्टेंगुलर। देखो रेक्टेंगल तो आपका बाय डिफॉल्ट है, आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं सर्कल एंड रेक्टेंगल। रेक्टेंगल तो बाय डिफॉल्ट है, अगर आपको सर्कुलर लेना है इसको तो आपको सिंपल सा क्या करना है, बॉक्स शेप सर्कल और यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे देखो फिर से एक एरर आ गई। एरर क्या आई है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि बॉक्स शेप अगर आपने सर्कुलर कर रखा है, अगर आपने उसको एजेस से राउंड करना चाहते हैं, आप उसको सर्कुलर बनाना चाहते हैं, तो वो आपने अगर कर रखा है तो फिर बॉर्डर रेडियस का कोई रोल नहीं है, फिर आपको बॉर्डर रेडियस हटाना पड़ेगा। जैसा कि हमने यहाँ पे बॉर्डर रेडियस लगा रखा था, और बॉर्डर रेडियस और ये जो हमारा बॉक्स शेप जो है वो भी एक तरह से देखा जाए तो एक ही काम कर रहा है ना। अगर इस चीज़ को आप अच्छे से समझ रहे हैं तो हमने अभी थोड़ी देर पहले जब हमने यहाँ पे बॉक्स बॉर्डर रेडियस दिया था तो बॉर्डर रेडियस सर्कुलर करके मैंने आपको एक रेडियस दिलवाया था कि जितना विड्थ और हाइट आपने दिया है उसका अगर आप हाफ दे देंगे तो क्या होगा, ऑटोमेटिकली आपका एक सर्कल बन जाएगा, ठीक है। तो वही सेम चीज़ अगर आप यहाँ पे शेप दे रहे हैं और उसमें सर्कुलर कर रहे हैं तो फिर आपको बॉर्डर रेडियस जो है उसको हटाना पड़ेगा। तो यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ कट, फिर कंट्रोल एस करता हूँ तो आपको मिलेगा यहाँ पे एक सर्कल। तो इस तरीके से आप भी अपने Container को डेकोरेट कर सकते हैं यूजिंग Decoration एट्रीब्यूट, और उसके अंदर आपको बॉक्स Decoration को यूज करना पड़ेगा। और बॉक्स Decoration में क्या-क्या ऑप्शंस मिलते हैं, क्या-क्या एट्रीब्यूट्स मिलते हैं, उनको किस तरीके से लगाना है सो दैट आप जो चेंज लाना चाहते हैं Container में वो लेके आ सके। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, थैंक यू.